आज की इस लेक्चर में हमने देखना है कि एड़िस्टिंग एंट्रीज की जो दो टाइट्स होती है रेविन्यू से रिलेटेड वो रेविन्यू से रिलेटेड कौन सी दो टाइप होती है बिसिकली एड़िस्टिंग एंट्रीज टोटल फो टाइप्स की होती है दो एक्सपेंसे से रिलेटेड होती है जो कि हम लास्ट लेक्चर में डिसक्स कर चुके हैं और दो एड़िस्टिंग एंट्रीज रेविन्यू से रिलेटेड होती है जो कि आज की हमारे इस लेक्चर का पार्ट हैं अच्छा रेविन्यू क्या होते हैं जब आप किसी को सर्विस प्रोवाइड कर रहे होते हैं तो इसका मतलब है कि आप वो रेविन्यू अर्ण कर रहे हैं अच्छा जब आप रेविन्यू अर्ण कर रहे होते हैं तो रेविन्यू के दो तरीके होते हैं या तो पैसे ले लेते हैं revenue के यानि service आप बाद में provide करते हैं और advance में आप पैसे ले लेते हैं तो वो आपका revenue क्योंकि आप advance में ले लेते हैं तो वो revenue unearned कहलाता है यानि अभी आपने earn नहीं किया वो आपकी liability होती है और दूसरा revenue का तरीका ही होता है कि आप service provide कर चुके होते हैं लेकिन अभी आपको वो amount uncollected, unbilled या unrecorded होती है यानि service तो provide हो गई है लेकिन पैसे नहीं मिले बिलकुल इसी तरह जिसे doctor की fees होती है तो doctor अपनी fees दो तरह से लेते हैं या तो वो for example अगर हम operation की बात करें तो वो operation करने से पहले यानि service provide करने से पहले जो पैसे मांग लेते हैं वो उनका वो revenue क्या कहलाता है service provide करने से पहले का revenue, unearned revenue कहलाता है, advance revenue इसी तरह service provide कर चुके होते हैं लेकिन अभी पैसे नहीं मिले होते हैं वो uncollected, unbilled या फिर unrecorded revenue होता है revenue by nature credit पे record करते हैं तो दोनों type की adjusting entry में आप देख लीजें revenue की side पे आ रहा है, credit side पे अगर unearned revenue है, तो unearned revenue debit कर देंगे क्योंकि इस entry का नाम है converting liabilities to revenue इसलिए unearned revenue हम debit कर देंगे और अगर ये uncollected की type है, तो फिर हम accounts receivable debit कर देते हैं यानि ये वो पैसे हैं जो मिलने वाले होते हैं, इसी वज़े से हम accounts receivable debit कर देते हैं अब जब हम transaction पढ़ेंगे तो उसके बाद हमें पता चलेगा यानि transaction पढ़ने के बाद हमें पता लगाना है कि ये unearned की हम बात कह रहे हैं या uncollected की अब for example ये पहली transaction इसमें लिखावा है crude but unrecorded fees earned यानि fees earned तो कर ली है लेकिन अभी record नहीं की है record नहीं की, इसका मतलब है अभी मिली नहीं है अगर मिली नहीं है, मिल जाएगी तो जो मिल जाएगा वो amount क्या कहलाती है accounts receivable so accounts receivable हम debit side पे कर देंगे one month की amount कितनी है fifteen hundred और क्या आपने earn किया है revenue earn किया है तो हम इसको fees earned कह सकते है revenue कह सकते है ये हमारा हमेशा revenue हमारी किस side पे होती है credit side पे fifteen hundred से हम entry pass कर देंगे यानि transaction हम पढ़ेंगे हमें पता चल जाएगा अब for example यहाँ पे लिखावा है records show that twenty five hundred of cash receipts originally recorded as unearned fees यानि यकीन and unearned का मतलब पहले ये क्या हुआ होगा आपको advance में मिली होगी now has been earned अब क्या हो गई है ये earned हो गई है तो अगर unearned की है तो इसका मतलब है हम liability को convert कर रहे हैं revenue में तो unearned हम debit कर देंगे तो यहाँ पे unearned revenue debit हो जाएगा कितनी amount से debit होगा one month की amount से twenty five hundred से और revenue earned हमेशा credit होगा revenue earned कितनी amount से हमने credit करना है one month की amount से twenty five hundred से इसी तरह एक और example है record shows that forty four hundred dollar in studio revenue has had not yet been billed or recorded यानि unbilled है unrecorded है तो इसका मतलब है receivables की बात हो रही है अभी पैसे नहीं मिले मिलने वाले हैं तो जो पैसे मिलने वाले हैं वो क्या कहलाते हैं accounts receivable accounts receivable हम कौन से side पे लिख देंगे debit side पे और कितनी amount की बात हो रही है forty four hundred dollar की और ये पैसे क्यों मिलने वाले हैं क्योंकि आपने service provide की है studio revenue earned या सिप studio revenue भी लिख दें तो काफी है ये हो जाएगा आपका credit कितनी amount से credit हो जाएगा forty four hundred से last transaction हम पढ़ते हैं record shows that thirty six hundred of cash receipts originally recorded as unearned revenue यानि पहले ये liability record किया था तो अब हम liability खतम कर देंगे unearned revenue हमारा credit debit हो जाएगा क्योंकि liability convert हो रही है और कितनी amount से thirty six hundred से और हमारे पास credit क्या हो जाएगा revenue earned हमेशा credit होता है तो कौन सा revenue है studio studio revenue earned कितनी amount से हो रहा है ये हम कर देंगे credit साइट पे और ये हो जाएगा thirty six hundred dollar so class हमने ये देखा कि अगर adjusting entries revenue से related हो तो वो दो ही तरह से हो सकती है या revenue आपने advance में लिया वा है जो कि unearned कहलाता है या revenue आपने अभी collect ही नहीं किया uncollected, unbuild, unrecorded दोनों सूर्टों में revenue हमेशा credit होगा अगर unearned type होगी तो unearned debit हो जाएगा uncollected की type होगी तो receivables या accounts receivable debit हो जाएगा so that's it in this video इसकी adjusting entries की detail video मैं आपको link में share करा दूँगी जिसमें हमने full-fledged questions किये वे हैं इसी table की मदद से so that's it from this video take care class